नमस्कार दोस्तों, Pathfinder के modern Indian history lecture series में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज के इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Non Cooperation movement और khilafat movement के बारे में। पिछले लेक्चर में, लेक्चर नंबर 40 में हमने डिस्कस किया था मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स को, लेकिन मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म से भारत में सभी खुश नहीं थे और कुछ और घटनाएं होती है जिसके कारण गांधी जी लॉन्च करते हैं अपना पहला देशव्यापी राष्ट्रीय आंदोलन असहयोग, नॉन कोऑपरेशन। तो दोनों ही आंदोलन के बारे में हम जानेंगे, कैसे ये शुरू हुआ, khilafat movement क्या था, इसकी वाइडर history क्या थी और non cooperation movement का प्रोग्रेशन क्या था, किस तरह से ये समाप्त हुआ। अगर आप ये लेक्चर देख रहे हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेक्चर्स के नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होते रहें। इस लेक्चर का पीडीएफ आप pathfinder underscore UPSC Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन या पहले कमेंट में आपको मिल जाएगा। Unacademy पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो करें, वहां पर मेरे स्पेशल क्लासेस या प्लस कोर्स के updates आपको प्राप्त हो जाएंगे। अभी अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy के बहुत ही अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं सब्सक्रिप्शन पर, जिसमें आपको क्लासेस, मेंस की टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, प्रिंटेड किताबें, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी हमने ऐड कर दी है। ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब इसका कॉस्ट अगर आप बाहर किसी ऑफलाइन या दूसरे ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स में भी देखेंगे तो it will cost you a lot, लेकिन यहाँ पर ये पूरा कंबाइंड पैकेज आपको बहुत ही कम कीमत पर मिल रहा है। अगर आप इस सब्सक्रिप्शन को 21 जुलाई को अवेल कर लेते हैं तो आपको ये वाली प्राइसेस भी पे नहीं करनी है। एक लिमिटेड ऑफर है केवल आज के लिए, जिसमें आपको ये प्राइस पे करनी होगी। तो 50,000 रुपीज के अंदर अंदर you will get all these benefits जो यहाँ पर मेंशन्ड है। और याद रखिए आपको 10% डिस्काउंट तभी मिलेगा जब आप महिपाल कोड यूज करके इस कोर्स को अवेल करते हैं। तो ये एडिशनल 10% डिस्काउंट केवल आज के लिए 21 तारीख के लिए दिया जा रहा है। और अब हमने ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी इस प्लान में ऐड कर दी है, ये भी केवल आपको 21 जुलाई तक अवेलेबल होगी for free if you get a 1 year subscription. अब हम शुरुआत करते हैं khilafat movement के बारे में जानकारी लेकर। देखिए 1919 में जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होता है तो ऑटोमन एम्पायर, जो आज का टर्की वाला एरिया है वहां पर शासन करता था, वो भी हार गया था। जर्मनी के साइड था वो और ये लोग हार गए थे। तो ऑलमोस्ट तय था कि ऑटोमन शासक को उसके पद से हटा दिया जाएगा और वहां पर हमेशा के लिए एम्परर को हटाकर कुछ और सिस्टम वहां पर लाया जाएगा, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन के बाद कई यूरोपियन राज्यों में कुछ एम्पायर्स परमानेंटली खत्म हो गए थे। तो ये आशंका चली रही थी, क्योंकि देखो ट्रीटी ऑफ वर्सायल हुई, उसके बाद ट्रीटी ऑफ सेवरेस हुई, तो ये लंबा एक साल का टाइम पीरियड था 1919 में जब ये ट्रीटीज साइन हो रही थी। तो उस समय पूरी दुनिया के मुस्लिम्स को एक टेंशन होती है। टेंशन क्या थी? ऑटोमन सुल्तान जो था, जो दुनिया का सबसे पावरफुल मुस्लिम शासक था, he was also the Khalifa of the entire Muslim world. खलीफा क्या है? एक रिलीजियस फिगर हेड है। इस्लाम के शुरुआती सदियों में, यानी कि सेवेंथ सेंचुरी से लेकर लगभग ट्वेल्थ सेंचुरी तक, इन 400-500 सालों में खलीफा पद की बहुत अहमियत थी, क्योंकि ना केवल रिलीजियस बल्कि मिलिट्री और पॉलिटिकल लीडर भी खलीफा हुआ करता था पूरे इस्लामिक वर्ल्ड का। लेकिन जैसे जैसे मुस्लिम एम्पायर्स एक्सपांड होते गए, कई सारे नए शासक बनते हैं, तो उनमें से कई लोगों ने खलीफा की अथॉरिटी को मानना बंद कर दिया और ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद थोड़ी सी पोजीशन कम इंपॉर्टेंट हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से वो खत्म हो गया, उसकी रिलीजियस इंपॉर्टेंस फिर भी बनी हुई थी। आमतौर पर इस एरिया में जो रूल करता था और जिसके कंट्रोल में मक्का और मदीना वाले दो इंपॉर्टेंट शहर होते थे, वो अपने आप को खलीफा कहता था। तो कई बार ये टाइटल बगदाद के रूलर के पास था, पास था, अब्बासिद कैलिफेट, कुछ सदियों के लिए ये इजिप्ट के शासकों के पास था, मामलुक तुर्क्स जो थे उनके पास। लेकिन अल्टीमेटली जब ऑटोमन्स ने इन मामलुक्स को हरा दिया, इजिप्ट के शासकों को, तो खलीफा की पदवी इनके पास आ गई और 500 सालों तक ये पदवी इनके पास रहती है, सिक्सटीन सेंचुरी से लेकर 20वीं सदी, ट्वेंटिएथ सेंचुरी, यहां तक इन 400-500 सालों में ये पदवी ऑटोमन सुल्तान के पास रहती है। लेकिन प्रथम विश्व युद्ध में ऑटोमन एम्परर के हार के कारण उनको उनके पद से हटाया गया और खलीफा की पदवी भी उनसे छीन ली जाती है, और ये किया गया था ट्रीटी ऑफ सेवरेस के माध्यम से। तो ये प्रथम विश्व युद्ध के बाद साइन होने वाली ट्रीटीज में से एक है जिसमें टर्की के ऊपर एलाइड कंट्रीज ने निर्णय लिया था, टर्की को बेसिकली आपस में बांट लिया था और ऑटोमन सुल्तान को अपने पद से हटा दिया। लेकिन इस घटना से दुनिया भर के मुस्लिम्स आहत थे क्योंकि ऑटोमन सुल्तान को वो अपना रिलीजियस फिगर हेड मानते थे। अब इस फैसले के पीछे सबसे बड़ा हाथ था ब्रिटिश एम्पायर का, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन में जो देश जीते थे एलाइड कंट्रीज, उनमें सबसे पावरफुल उस समय ब्रिटिश एम्पायर था। और दुनिया के कई इस्लामिक कंट्रीज प्लस दुनिया के कई अन्य देशों में जो मुस्लिम पॉपुलेशंस थी, उनको लगा कि ये बहुत बड़ा अपमान है इस्लाम का, और इसके लिए उन्होंने जिम्मेदार किसे ठहराया? ब्रिटिश एम्पायर को। तो कई देशों में एक आंदोलन शुरू होता है कि खलीफा को उनके पद से ना हटाया जाए, और इस डिसीजन की खिलाफत करी जा रही थी, ठीक है। तो ये खलीफा शब्द जो है ये खलीफत नहीं है, कई स्टूडेंट्स इसको ऐसे लिख देते हैं कि खलीफत मूवमेंट है, नहीं, ये खलीफा को अपने पद पर रखने के लिए khilafat movement है। It is against the decision of the British Empire to remove the Khalifa from his religious post. Bharat में khilafat movement को लीड करने वाले, शुरू करने वाले कुछ इंपॉर्टेंट नेता जो हैं उनके नाम मैं आपको बता रहा हूं। सबसे इंपॉर्टेंट है जौहर बंधु, दो भाई थे मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली जौहर। इन्होंने इस मूवमेंट को लीड किया, इसकी शुरुआत करी। मौलाना अबुल कलाम आजाद, मुख्तार अंसारी, सैफुद्दीन किचलू, ये भी इसके इंपॉर्टेंट लीडर्स थे, बट सबसे इंपॉर्टेंट टॉप लीडरशिप जौहर बंधुओं की थी। वैसे ऑटोमन सुल्तान को वर्ल्ड वॉर खत्म होते ही तुरंत नहीं हटाया था, ट्रीटी ऑफ सेवरेस साइन होने में कुछ समय लगा था, तो उन दो सालों में ऑटोमन सुल्तान कौन थे? मेहमद द सिक्स्थ। तो जब ये खिलाफत आंदोलन दुनिया में चल रहा था, खास करके भारत पाकिस्तान वाला जो एरिया वहां चल रहा था, उस समय आखिरी ऑटोमन सुल्तान और कैलिफ कौन थे? मेहमद द सिक्स्थ, ये इनका नाम था, ऑटोमन एम्परर। नाम याद रख लेना, कभी पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में डायरेक्टली। अब दुनिया के लोग तो मेहमद द सिक्स्थ को ऑटोमन एम्परर बनाए रखने के लिए आंदोलन कर रहे थे, लेकिन उनके अपने देश में एक रेवोल्यूशन होता है, एक आंदोलन होता है, जिसके कारण उनको 1922 में सत्ता छोड़नी पड़ती है। तो ये आंदोलन किसने किया था? मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क। ये एक मिलिट्री जनरल थे, वर्ल्ड वॉर वन में बहुत ही डेकोरेटेड मिलिट्री ऑफिसर थे टर्की के आर्मी के, I am sorry Ottoman Empire की आर्मी के।
तो जब ये विश्व युद्ध समाप्त होता है तो इसके बाद कई मिलिट्री जनरल्स को लगता है कि समय आ गया है कि अब इस पुराने एम्पायर को हटा दिया जाए, एक राजा महाराजा नहीं चाहिए हमें, टर्की बनाया जाना चाहिए एक नया देश और इसको हम एक रिपब्लिक के रूप में बनाएंगे। तो इन्हीं सोच, इसी सोच के साथ मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने सबसे पहले तो जो वेस्टर्न कंट्रीज थे, फ्रांस, ब्रिटेन, जिन्होंने टर्की को आपस में बांट लिया था, उन्हें वहां से लड़ाई लड़कर हटाया और अल्टीमेटली पूरे टर्की पर अपना कब्जा जमाकर तुर्किश सुल्तान Ottoman emperor Mehmed the sixth को भी राजगद्दी से हटा दिया, उन्हें डिपोज कर दिया गया, वो देश छोड़कर चले गए, फ्रांस में जाकर रहने लग गए। सत्ता में आने के बाद अतातुर्क ने 1924 में फाइनली खलीफा के पद को हमेशा के लिए समाप्त कर दिया। मेहमद the sixth के जाने के बाद वैसे भी इस पोजीशन में कुछ पावर नहीं थी, लेकिन दो साल के लिए इन्होंने मेहमद the sixth के किसी कजिन को बिठा दिया था खलीफा बनाकर, लेकिन उनको पैसे वैसे ही नहीं देते थे, बहुत मुश्किल से उनको अलाउंस दिया जाता था, तो वो खाली एक नाम के खलीफा थे। फाइनली उन्होंने वो पद भी उन्नीस सौ चौबीस में हटा दिया, दो साल बाद जब उनकी खुद की सरकार थोड़ी स्टेबल हो गई थी और टर्की को एक सेक्युलर रिपब्लिक के रूप में अतातुर्क ने स्थापित कर दिया। इधर भारत में महात्मा गांधी ने Non Cooperation movement की शुरुआत करी थी और khilafat movement को इसके साथ जोड़ दिया गया। तो गांधी जी और जौहर बंधुओं का मानना था कि ये दोनों आंदोलन साथ चलने चाहिए, तो इन्हें साथ चलाया गया कुछ समय के लिए। लेकिन इस समय कई कंट्रोवर्शियल इवेंट्स भी हुए थे। सबसे बड़ा इसमें इवेंट था मलाबार रेबेलियन। तो केरल में कई मुस्लिम्स ने हिंदू लैंड ओनर्स पर हमले किए, तो ये मपिल्ला रिबेलियन भी कहा जाता है, मोपला या मपिल्ला रिबेलियन इसको कहते हैं। तो it was part of the larger Khilafat movement. हालांकि इसके रीजंस अलग थे, इनका खलीफा से कोई लेना देना नहीं था, इनके अपने अलग रीजंस थे बगावत के, लेकिन अब उस समय क्योंकि khilafat andolan चल रहा था तो ये उस लार्जर history के अंदर ही देखा जाता है। तो मालाबार रिबेलियन या मपिल्ला रिबेलियन के कारण इस आंदोलन पर काफी आंच आती है 1921 में। दूसरी घटना ये हुई कि कुछ धार्मिक लीडर्स ने इस तरह से लोगों की भावनाओं को भड़काया कि भारत जो है यहाँ पर धर्म का पालन नहीं होता, तो हमें एक ऐसे देश में जाकर रहना चाहिए जहाँ पर इस्लाम को फॉलो किया जाता है, शरिया कानून हो। तो लगभग 18,000 मुस्लिम पेजेंट्स, किसान भारत छोड़कर अफगानिस्तान जाकर रहने लग गए थे। तो इन दो घटनाओं से khilafat movement थोड़ा सा कमजोर पड़ा था और अल्टीमेटली जब 1922 में Non Cooperation movement समाप्त कर दिया जाता है तब khilafat movement भी पूरी तरह से कमजोर पड़ गया। और 1924 में जब ये घटना होती है, कैलिफेट को खुद ऑटोमन लोग ही खत्म कर देते हैं, तो ये मूवमेंट पूरी तरह से खत्म हो गया। अब हम आ जाते हैं Non Cooperation movement पर। तो आपको पहली बात एक ब्रॉड पिक्चर याद रखनी है कि गांधी जी ने तीन राष्ट्रव्यापी आंदोलनों को लीड किया था। पहला था Non Cooperation movement, असहयोग आंदोलन, जो 1920 से 1922 तक चलता है। दूसरा था सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, उसको मैं सीडीएम लिखूंगा कई बार आगे। तो ये था सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसकी शुरुआत होती है 1930 में और ये 32 तक चलता है। और तीसरा था क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन, ये 1942 से 1945 तक जारी रहता है। तो ये तीन बड़े आंदोलन थे जिनकी, जिनका नेतृत्व गांधी जी के द्वारा किया गया। अब इन तीनों के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। एक ब्रॉड पिक्चर आपको देने के लिए मैंने अभी बता दिया कि ये तीन राष्ट्रव्यापी आंदोलन थे। आपको याद होगा कि इससे पहले, इस लेक्चर से पहले हमने आखिरी राष्ट्रव्यापी आंदोलन कौन सा पढ़ा था? एक तो था स्वदेशी मूवमेंट जो 1906 में शुरू हुआ था। उसके बाद हमने एक और देखा था वर्ल्ड वॉर वन के समय क्या था, जो तिलक और एनी बीसेंट ने लीड किया था, उसका नाम मुझे आप कमेंट में बताइए, है ना। तो वो आंदोलन था, वो भी राष्ट्रव्यापी था, लेकिन उनसे भी बड़े आंदोलन ये तीनों थे। तो ये इन तीनों ने राष्ट्रीय आंदोलन की, आजादी के आंदोलन की शक्ल सूरत पूरी तरह से बदल दी, उसका कैरेक्टर हमेशा के लिए चेंज कर दिया। इसीलिए हम इन तीनों को इतना डिटेल में आज भी पढ़ते हैं। तो Non Cooperation movement की शुरुआत गांधी जी के द्वारा करी गई थी, ना कि कांग्रेस के द्वारा। ये सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है। गांधी जी ने कई सारे संगठन, पॉलिटिकल पार्टी से चर्चा करी और कहा कि मैं तो ये आंदोलन शुरू कर रहा हूं, कांग्रेस को ज्वाइन करना है तो वो करे। तो कांग्रेस ने ग्रजिंगली, मुश्किल से दिसंबर में जाकर इसे अपने ऑफिशियल एजेंडा में शामिल किया। कांग्रेस के कई नेता इस आंदोलन के फेवर में थे, लेकिन कांग्रेस का जो अपना संविधान बना हुआ था वो मॉडरेट्स के जमाने का बना हुआ था, तो वो इस तरह की बातों में विश्वास नहीं रखते थे। ये नॉन कोऑपरेशन, सिविल डिसोबीडियंस, ये मॉडरेट्स के अनुसार सब गलत तरीके थे। तो इस आंदोलन को सपोर्ट करने के लिए कांग्रेस के ऑफिशियल संविधान में बदलाव लाए गए, और ये बदलाव कहां लाए गए? 1920 के नागपुर सेशन में, दिसंबर में, ठीक है। अब गांधी जी ने यह आंदोलन शुरू क्यों किया था? कई सारी घटनाएं हुई थी जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट था जलियांवाला बाग मैसेकर। तो जलियांवाला बाग की घटना के बाद जो हंटर कमेटी रिपोर्ट आई थी उसमें ज्यादातर जो जवाबदेह लोग थे उनको छोड़ दिया गया था, उनके ऊपर कोई आरोप नहीं लगे, कोई सजा नहीं हुई। तो ऐसे में लोग बहुत नाराज थे। देश को लग रहा था कि ब्रिटिश हुकूमत, जो अपने जस्टिस के लिए बहुत जाना जाता है, मतलब ब्रिटिश अपने आप को बहुत न्यायप्रिय लोग मानते थे, वो कहते थे कि हमारे ब्रिटिश एम्पायर में न्याय होता है। लोगों को लगा भारत में कि कहाँ न्याय हुआ, जलियांवाला बाग में हजारों लोग मारे गए, लेकिन हंटर कमेटी ने तो किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया। तो इस जलियांवाला बाग हत्याकांड के दोषियों को प्रॉपरली सजा हो, ये एक डिमांड थी। लेकिन सबसे बड़ी डिमांड थी स्वराज की। गांधी जी ने कहा कि हम मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म से संतुष्ट नहीं है, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स ने बस एक लॉलीपॉप सा पकड़ा दिया है देश के लोगों को, तो ये ठीक है, मतलब रिफॉर्म आने चाहिए, लेकिन जिस तरह के रिफॉर्म्स की हमें उम्मीद थी उतना नहीं आया। हमें चाहिए स्वायत्तता, सेल्फ रूल, स्वराज। तो ये स्वराज इनकी पहली डिमांड थी। दूसरा था जलियांवाला बाग मैसेकर का प्रॉपर उसकी जांच हो और दोषियों का, आरोपियों को सजा हो। तीसरा, khilafat movement जो चल रहा था उसको गांधी जी ने सपोर्ट किया। अब थोड़ा सा इस आंदोलन के बैकग्राउंड को जान लेते हैं। तो देखो, हंटर कमेटी की रिपोर्ट जब आती है और जिसमें जलियांवाला बाग के लिए किसी को दोषी नहीं ठहराया जाता, छोटी मोटी सजा होती है कुछ लोगों को, तो उससे देश की लीडरशिप, खास करके कांग्रेस के जो सीनियर लीडर्स हैं, वो हताश हो गए। उनको लगने लगा कि हम जो पिछले 30-40 सालों से कर रहे हैं उससे आज़ादी या फिर स्वराज नहीं मिलने वाला है। खैर, आज़ादी की डिमांड तो अभी थी नहीं, स्वराज ही चाहिए था उन्हें, तो स्वायत्तता चाहिए थी। लेकिन उन्हें लगा कि अब कॉन्स्टिट्यूशनल मीन्स से कुछ हासिल नहीं होने वाला है। इनफैक्ट तिलक जैसे बड़े नेता जो हैं, उन्हें लगा कि उनका भी जो स्वदेशी आंदोलन के समय जो मेथड्स थे वो भी शायद अब काम नहीं करेंगे। ऐसे में कांग्रेस ने मई 1920 में अपनी एक वर्किंग कमेटी की बैठक करी और उसमें तय किया गया कि दिसंबर की जगह हम सितंबर में अपना स्पेशल सेशन बुलाएंगे और आगे का रास्ता तय करेंगे। लेकिन गांधी जी इतने समय के लिए भी रुकने को तैयार नहीं थे। गांधी जी अब एक बहुत प्रोमिनेंट नेता के रूप में देश में उभर रहे थे। उन्होंने अपने स्तर पर जून 1920 में ही एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाई इलाहाबाद में और ये कहा कि हम स्कूल्स का बॉयकॉट, कॉलेजेस और अदालतों का बॉयकॉट शुरू करेंगे। और जितने भी ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस में नेता मौजूद थे उन्होंने गांधी जी को कहा कि कांग्रेस को छोड़ो, आप इस आंदोलन को लीड करो, हम आपके साथ हैं। तो इसमें उन्होंने बहुत सारे पार्टी, सोशल वेलफेयर संगठन सबको बुलाया था यहाँ पर। तो इलाहाबाद में जब ये मीटिंग होती है तो इसके बाद गांधी जी वाइसरॉय को एक चिट्ठी लिखते हैं। 22 जून को गांधी जी ने वाइसरॉय को एक चिट्ठी लिखी जिसमें कहा कि हमारी मांगे मान लो, नहीं तो हम आंदोलन करेंगे। और एक और बहुत शानदार बात कही थी कि अगर कोई शासक अच्छे से शासन नहीं कर रहा, गलत तरीके से शासन कर रहा है, तो जनता को यह अधिकार है कि वो उसके साथ सहयोग ना करे, इसीलिए हम आपके साथ सहयोग नहीं करेंगे और असहयोग आंदोलन शुरू करेंगे। From the time immemorial the citizen has the right to refuse to assist a ruler who misrules. बहुत ही अच्छी बात है, इसको कहीं कोट कर सकते हो आप ऐसे में या मेंस के अपने आंसर में। गांधी जी ने वाइसरॉय को 1 अगस्त तक का समय दिया था। वाइसरॉय की तरफ से कोई जवाब नहीं आया तो 1 अगस्त को असहयोग आंदोलन लॉन्च कर दिया गया। इसी दिन लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक की भी मृत्यु हो जाती है, उनकी तबीयत खराब थी और उनकी डेथ होने के बाद इसी दिन लोग हड़ताल भी स्टार्ट करते हैं और कई लोगों ने इस दिन प्रेयर्स करी, उपवास रखा और इस तरह से असहयोग आंदोलन की शुरुआत होती है। एक महीने बाद khilafat andolan की जो कमेटी थी उसने भी Non Cooperation movement के साथ जुड़ने का निर्णय लिया और ऑफिशियली इस आंदोलन को भी लॉन्च कर दिया गया। अब कांग्रेस पे दबाव था तो कांग्रेस ने सितंबर में एक स्पेशल सेशन किया कलकत्ता में और यहाँ पर नॉन कोऑपरेशन के प्रोग्राम को, यानी कि जो हड़ताल, सरकार के साथ सहयोग करना, ना करना, बॉयकॉट करना अदालतों का, स्कूल का, इस पूरे प्रोग्राम को अनुमति दे दी, अप्रूव कर दिया अपनी तरफ से, जब तक जलियांवाला बाग और खिलाफत दोनों ही मुद्दों को रिजॉल्व नहीं कर लिया जाता है। अब कांग्रेस पर काफी दबाव था कि इस आंदोलन में शामिल हो, तो इन्होंने तुरंत तुरंत अपना एक स्पेशल सेशन बुलाया कलकत्ता में सितंबर में, और इन्होंने भी इस नॉन कोऑपरेशन के प्रोग्राम को, यानी हड़ताल, बॉयकॉट, इन सारे प्रोग्राम को ओके कर दिया, अप्रूव कर दिया, जब तक कि जलियांवाला बाग और खिलाफत दोनों मुद्दों को सॉल्व नहीं कर लिया जाता। लेकिन जो कांग्रेस का प्रॉपर फुल सेशन था वो दिसंबर 1920 में होता है। एज यूजुअल दिसंबर में सेशन होते थे कांग्रेस के, तो ये वाला सेशन हुआ नागपुर में और इस सेशन में कांग्रेस के संविधान में बदलाव किए गए। कांग्रेस का जो प्रॉपर चार्टर है उसको बदल दिया गया, क्योंकि गांधी जी कांग्रेस पर लगातार दबाव बना रहे थे कि अगर आपको देश में आज़ादी चाहिए, आपको स्वराज चाहिए, तो आप जिस तरह से काम कर रहे हो 40 साल से, 35 साल से, अब वो नहीं चलने वाला है। You have to change, आपको अपना पूरा कैरेक्टर चेंज करना होगा और इसके लिए आपको अपने संविधान में बदलाव करने होंगे। तो फाइनली इतने सालों के मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के टकराव के बाद अब जाकर कांग्रेस अपने तरीकों को पूरी तरह से बदल देती है। कांग्रेस ये तय करती है कि अब एक वर्किंग कमेटी होगी 15 सदस्यों की जो पूरे साल काम करेगी, डे टू डे अफेयर्स, अगर कोई आंदोलन चल रहा है तो उसको कोऑर्डिनेट करना, ये सारे काम वर्किंग कमेटी करेगी। पहले क्या होता था, कांग्रेस केवल साल के 3 दिन मिलती थी, उन 3 दिनों में वो मीटिंग होती थी, मेंबर्स बैठते थे, बात करते थे, डिस्कशन करते थे। लेकिन अब ये वर्किंग कमेटी पूरे साल काम करेगी फुल टाइम। इसी प्रकार का एक प्रपोजल बाल गंगाधर तिलक ने भी 1916 में लाया था, लेकिन वो उस समय अप्रूव नहीं हो पाया क्योंकि मॉडरेट्स तब भी अच्छे खासे पार्टी में मौजूद थे।
दूसरा और सबसे इंपॉर्टेंट बदलाव था कि प्रदेश कांग्रेस कमेटियों की स्थापना करना। गांधी जी ने कहा था कि कांग्रेस केवल साल में एक बार मिलकर एक शहर से नहीं चल सकती है, इस तरह से देश नहीं चलेगा। आपको देश के हर राज्य में प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी बनानी होगी, प्रादेशिक कांग्रेस समिति बनानी होगी। और इसको कैसे बनाओगे? ब्रिटिश वाले जो प्रोविंसेस हैं उनको छोड़ दो, आप भाषा के आधार पर अपनी अलग कांग्रेस कमिटीज बनाओ। तो जैसे गुजरात है वो उस समय बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा था, लेकिन गुजरात में अलग प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी थी, गुजरात प्रदेश कांग्रेस कमेटी अलग बनी थी, जो मराठी स्पीकिंग एरियाज है वहां पर अलग कमेटी बनी थी। तो इस प्रकार से भाषा के आधार पर एक तरह से देश में कांग्रेस का ऑर्गेनाइजेशन पहली बार स्ट्रक्चर तैयार होता है। और इन कमेटियों को कहा गया था कि आप लोकल भाषा में अपना कामकाज करो ताकि लोग आपसे बेहतर तरीके से कनेक्ट कर पाएं। फिर स्टेट लेवल से नीचे जाकर वार्ड के लेवल तक पर भी कमेटी ऑर्गेनाइज करी गई और कांग्रेस को ज्वाइन करने की जो एंट्री फीस थी उसको कम कर दिया गया, चार आना कर दिया गया, पच्चीस पैसे आपको पर ईयर देने हैं पार्टी का मेंबर बनने के लिए। पहले फीस बहुत ज्यादा थी, इसीलिए केवल अमीर लोग, वकील वगैरह इसके मेंबर होते थे, लेकिन अब चार आना पच्चीस पैसे प्रति वर्ष, जिससे कि कांग्रेस का कामकाज चलता रहे, ये तो कोई भी अफोर्ड कर सकता था, मतलब एक आम आदमी अफोर्ड कर सकता था। तो इसीलिए अब गरीब से गरीब आदमी भी कांग्रेस ज्वाइन करना और पॉलिटिक्स में हिस्सा लेना अफोर्ड कर सकता था। असहयोग आंदोलन के तौर तरीकों को ओके करने के लिए संविधान में, कांग्रेस के संविधान में एक और इंपॉर्टेंट बदलाव किया गया। पहले कांग्रेस ऑफिशियली ये कहती थी कि स्वराज को हासिल करने के लिए संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके होने चाहिए, लेकिन अब इस शब्द को बदला गया कि स्वराज हासिल करने के लिए शांतिपूर्ण और वैध तरीके होने चाहिए, they should be legitimate and peaceful. अब इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल शब्द हटा दिया, तो जब तक आंदोलन शांतिपूर्वक चल रहा है तब तक कैसा भी आंदोलन कांग्रेस सपोर्ट करेगी, अगर वो वैध है तो उसे कांग्रेस सपोर्ट करेगी। तो अगर संवैधानिक तरीकों से चलो तो बॉयकॉट, हड़ताल ये सब सही नहीं होते हैं, लेकिन अब वक्त बदल चुका है। असहयोग आंदोलन, गांधी जी हड़ताल बॉयकॉट में बिलीव करते थे, तो इन्होंने कांग्रेस का संविधान ही बदलवा दिया और इस प्रकार से कांग्रेस भविष्य में एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल मास स्ट्रगल को सपोर्ट करेगी, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल तरीकों को सपोर्ट करेगी। अब हम चर्चा करते हैं कि असहयोग आंदोलन चला कैसे था, इसमें क्या एग्जैक्टली किया गया। तो आंदोलन की शुरुआत सबसे पहले महात्मा गांधी ने करी अपने मेडल्स को लौटाकर। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उनको साउथ अफ्रीका में बहुत सारे मेडल्स दिए थे, उपाधियां दी थी, वो सारे उपाधियां मेडल्स सरकार को इन्होंने लौटा दिए और साथ-साथ कई लोगों ने अपने ऑनरेरी पोजीशंस को भी छोड़ दिया। तो जैसे कई लोगों को सर कहा जाता था, उनको नाइटहुड दिया जाता था, इस तरह के टाइटल्स उन्होंने सरेंडर कर दिए। और जो लोकल बॉडीज में शामिल थे, जो लोकल चुनाव में हिस्सा लेकर मेंबर बनते थे ब्रिटिश गवर्निंग बॉडीज के, उन लोगों ने अपने सारे सदस्यता से इस्तीफे दे दिए। 1919 एक्ट के अनुसार चुनाव होने घोषित किए गए ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। कांग्रेस ने कहा कि इसका हम बॉयकॉट करेंगे, इन चुनावों में कोई कांग्रेस का सदस्य हिस्सा नहीं लेगा। और ये चुनाव किस लिए होने थे? लेजिस्लेचर के लिए। आंदोलन के तहत सरकारी स्कूल कॉलेजेस का बहिष्कार किया गया, अदालतों का बहिष्कार किया गया, किसी भी प्रकार का गवर्नमेंट फंक्शन है उसमें कोई नहीं जाएगा। और जो स्टूडेंट स्कूल कॉलेजेस से निकले वो नए स्कूल कॉलेजों में दाखिला ले लेते हैं और कई सारे स्कूल स्थापित किए थे राष्ट्रीय नेताओं ने। तो ये जो लीडर्स थे इस नेशनल आंदोलन के, इन्होंने ही कई सारे स्कूल स्थापित किए इस समय में और इन्हीं स्कूल कॉलेजों में जैसे कि बी एच यू है, इसमें बहुत लोगों ने एडमिशन लेना शुरू कर दिया। तो ये ऐसे स्कूल्स और कॉलेजेस आए जो प्राइवेट लोगों ने स्टार्ट किए थे, लेकिन इनको अब बहुत बढ़ावा मिल जाता है। लोग अदालत ना जाकर अपने मामले प्राइवेट पंचायतों में सॉल्व करने लग गए। लोगों से अपील करी गई कि वो ब्रिटिश आर्मी में ज्वाइन ना करें, स्वदेशी सामान का इस्तेमाल करें और विदेशी सामान का बहिष्कार किया जाए। तो फॉरेन गुड्स का तो कंप्लीट बहिष्कार था, जैसा स्वदेशी आंदोलन में हुआ था 1906 में, उसी प्रकार से यहाँ पर भी विदेशी सामानों की होली जलाई गई सार्वजनिक तौर पर। और गांधी जी ने एक और नया संदेश दिया लोगों को कि चरखा चलाओ और खादी बनाओ, घर पर अपने कपड़े बनाए जाएं। खादी बनाने से क्या होगा, दो चीजें होंगी, एक तो पहनने के लिए आपको कपड़ा मिलेगा और दूसरा लोगों में पेशेंस डेवलप होगा। जिस तरह से राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा था, गांधी जी को पता था बहुत टाइम लगने वाला है, तो इसलिए लोगों में पेशेंस डेवलप हो तो धीरे धीरे चरखा चलाओ पूरे दिन और अपने आप पेशेंस डेवलप होता जाएगा। तो इससे खादी और चरखा बहुत पॉपुलराइज हो जाते हैं। आंदोलन अपने शुरुआती महीनों में बहुत सक्सेसफुल था, पूरी तरह से शांतिपूर्व चल रहा था और कहीं पर भी हिंसा नहीं हुई थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट काफी दबाव में भी आ गई थी, बैकफुट पर थी। गांधी जी बिल्कुल कॉन्फिडेंट थे, उन्होंने देश में लोगों को ये कहना स्टार्ट कर दिया था कि अगर एक साल तक आपने ये आंदोलन चला लिया तो हमें स्वराज पक्का मिल जाएगा, और अगर एक साल में स्वराज नहीं मिला तो गांधी जी ने पहले ही बता दिया आगे का प्लान कि हम Non Cooperation से सिविल डिसोबीडियंस पर जाएंगे और लोग अपना टैक्स वगैरह देना बंद कर देंगे, तो वो हो जाएगा स्टेप टू और वो कहलाएगा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। अभी केवल असहयोग है, आगे चलकर सविनय अवज्ञा पर हम जाएंगे अगर एक साल में हमें हमारे नतीजे नहीं मिलते हैं। तो लोगों में बहुत उत्साह था, आंदोलन बहुत जबरदस्त तरीके से चल रहा था, पूरे देश में इसको सपोर्ट मिला, चाहे बंगाल हो, गुजरात हो, तमिलनाडु वाला एरिया हो, उत्तर भारत, यूनाइटेड प्रोविंसेस, सभी जगह आंदोलन को पूरा सपोर्ट मिलता है। और इस समय कई रेवोल्यूशनरीज जो पहले बम की भाषा में विश्वास रखते थे, खास करके बंगाल में, आपको याद हो तो अनुशीलन समिति वगैरह के बारे में हमने चर्चा करी थी, तो वो रेवोल्यूशनरीज भी अब इस Non Cooperation movement में शामिल हो जाते हैं। उनको लगता है कि गांधी जी बिल्कुल सही तरीके से कर रहे हैं और इसी तरीके से हमें स्वराज मिल जाएगा। लेकिन कुछ नेता थे जिनको ये तरीका पसंद नहीं आया। उनकी सोच अभी भी यही थी कि हमें संवैधानिक तरीकों से, कॉन्स्टिट्यूशनल तरीकों से आंदोलन करना चाहिए, ये बॉयकॉट करना, हड़ताल करना, विदेशी सामानों की होली जलाना, ये सब गलत है, ये सही तरीका नहीं है प्रोटेस्ट करने का। और इसीलिए मोहम्मद अली जिन्ना, एनी बीसेंट, जी एस खरपड़े और बिपिन चंद्र पाल जैसे नेताओं ने कांग्रेस को छोड़ दिया। जिन्ना जो है वो मुस्लिम लीग के भी सदस्य थे और कांग्रेस के भी सदस्य थे, और ये बात बहुत ही कॉमन थी, कई ऐसे नेता हुआ करते थे जो दो तीन पार्टियों में होते थे और कभी किसी को लीड कर रहे हैं, ऐसा भी होता था। तो इन लोगों ने, ये याद रखना, बिपिन चंद्र पाल, एनी बीसेंट बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इन दोनों ने कांग्रेस को छोड़ दिया और ये बहुत प्रोमिनेंट लीडर्स थे कांग्रेस के, दोनों अध्यक्ष रह चुके थे भाई कांग्रेस के। इन्होंने कहा कि नहीं, ये तरीका गलत है। और एक पुराने नेताजी सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो अपने बिल्कुल बुढ़ापे में थे इस समय, ये कांग्रेस के फाउंडिंग मेंबर थे, याद है ना आपको, भूल तो नहीं गए, 1985 में। इन्होंने तो कहा कि कांग्रेस का कैरेक्टर ही बदल दिया है गांधी जी जैसे नेताओं ने, तो हमें तो बिल्कुल नहीं चाहिए ये वाला तरीका। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने अपने बिल्कुल बुढ़ापे में एक नई पार्टी बनाई, इंडियन नेशनल लिबरेशन फेडरेशन।
और कहा कि हम तो पुराने तरीकों से चलेंगे। खैर, ये नाम याद रख लेना बस कि किसने एनसीएम को सपोर्ट नहीं किया था। तो ये इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको ऑप्शन में ये नाम देंगे, एक नाम इनमें से ऐसा होगा जो इस लिस्ट में आपको नहीं दिख रहा है। तो बिपिन चंद्रपाल, एनी बीसेंट, मोहम्मद अली जिन्ना और जीएस खरपड़े, इन्होंने और सुरेंद्रनाथ बनर्जी, इन्होंने Non Cooperation movement को सपोर्ट नहीं किया था। गांधी जी जिन्होंने khilafat movement को भी अपना एजेंडा बना लिया था, क्योंकि उनको लगता था कि ये एक सुनहरा अवसर है हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ावा देने का, तो उन्होंने अली बंधुओं के साथ मिलकर पूरे देश में यात्रा करी, इस कैंपेन को जगह जगह से जाकर उन्होंने संबोधित किया और गांधी जी के आह्वान पर हजारों लाखों लोगों ने सरकारी स्कूल और कॉलेजेस को छोड़ दिया और 800 के आसपास नेशनल स्कूल्स और कॉलेजेस बनाए गए थे, जिनमें से कुछ प्रमुख हैं जामिया मिलिया जो अलीगढ़ में बनाया गया, जी हाँ पहले अलीगढ़ में था, बाद में दिल्ली शिफ्ट हुआ था, काशी विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, इस तरह के कई नेशनल स्कूल और कॉलेजेस स्थापित किए गए जहां बच्चों ने पढ़ाई अपनी जारी रखी। इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को ज़्यादातर बड़े बड़े नेता ही लीड कर रहे थे, जैसे आचार्य नारायण देव, सी आर दास, लाला लाजपत राय, जाकिर हुसैन, सुभाष चंद्र बोस, जो कलकत्ता में एक बिल्कुल ही नए नवेले नेता थे। इन्होंने इंडियन सिविल सर्विस को त्याग कर राष्ट्रीय आंदोलन में ये कूद पड़े थे और नेशनल कॉलेज ऑफ कैलकाटा के ये प्रिंसिपल बन गए थे। आंदोलन के दौरान जब अदालतों का बॉयकॉट हो रहा था, उस समय कई बड़े बड़े वकीलों ने अपनी प्रैक्टिस ही त्याग दी। जस्ट इमेजिन, आपकी एक अच्छी खासी प्रैक्टिस चल रही है 10-15 साल से और आप उसको पूरी तरह से छोड़ देते हो, आपकी कमाई का जरिया है, उसको छोड़कर लोग इस आंदोलन में कूद पड़े। और ऐसे नेताओं में सबसे प्रोमिनेंट थे मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, सी आर दास, राजगोपालाचारी, सैफुद्दीन किचलू, वल्लभ भाई पटेल, इनकी तो बहुत ज़बरदस्त प्रैक्टिस चला करती थी गुजरात में, आसफ अली, टी प्रकाशम, राजेंद्र प्रसाद, ये सारे वकील थे और ये सब भारत के आज़ादी के आंदोलन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। आंदोलन के दौरान ब्रिटिश हुकूमत का विरोध करने का सबसे आम और सफल तरीका था कि विदेशी कपड़ों की होली जलाना। तो जो वॉलंटियर्स थे वो एक घर से दूसरे घर जाते थे, लोगों से कहते थे कि क्या आपके पास कोई विदेशी कपड़े हैं या विदेशी सामान है, उसको आप हमें दे दो। शाम को पूरे मोहल्ले में मिलकर इस विदेशी सामान की होली जलाई जाती थी। अब ये वॉलंटियर जो हैं धीरे धीरे ये कमेटी बनानी अपना स्टार्ट कर देंगे और वॉलंटियर कमेटीज ऐसी देश भर में बनने लग जाएंगी। दूसरा तरीका था कि जो दुकानें विदेशी कपड़ों को बेचती थी उनकी पिकेटिंग करी जाती है। इस आंदोलन के दौरान पिकेटिंग एक बहुत ही कॉमन तरीका बन गया विरोध करने का। पिकेटिंग का क्या मतलब है? देखो, हमारे देश में नहीं लेकिन अमेरिका में घरों के बाहर इस प्रकार की एक लकड़ी की फेंस होती है जिसको पिकेट फेंस कहा जाता है इंग्लिश में। ये इसकी स्पेलिंग होती है P I C K E T, picket fence. तो ये पिकेट फेंस जैसा ही नजर आएगा अगर लोग एक दूसरे का हाथ पकड़कर कहीं पर खड़े हो जाएं सामने, तो दिस इज कॉल्ड पिकेटिंग। तो ये पूरी दुनिया में प्रदर्शन का बहुत ही कॉमन तरीका है। भारत, साउथ अफ्रीका, अमेरिका, जहां पर भी आंदोलन चले हैं वहां पर ये यूज हुआ है। आजकल हम इसको भारत में जैसे धरने पर बैठना कहते हैं, तो लोग धरने पर बैठ जाते हैं। तो मान लो कि ये एक दुकान है और आप नहीं चाहते कि इस दुकान के अंदर कोई जाए या आए, या फिर कोई सरकारी ऑफिस है उसके अंदर, उसके बाहर आपको बैठना है, तो लोग उसका घेराव करके एक पिकेट फेंस बना लेते हैं इस प्रकार से और प्रदर्शन करते हैं। तो आजकल तो लोग बैठ जाते हैं तो धरने पर बैठना कह दिया, अगर खड़े हैं तो पिकेट फेंस जैसा नजर आएगा, तो इसको कहा जाता है पिकेटिंग। तो इस आंदोलन के दौरान पिकेटिंग एक बहुत कॉमन तरीका बन गया विरोध करने का।
और ये आगे आप देखोगे कि न केवल नॉन कॉपरेशन बल्कि सिविल डिसोबीडियंस के समय भी बहुत कॉमनली इस्तेमाल किया जाएगा। तो दो तरह की दुकानों के खिलाफ पिकेटिंग करी जाती थी, जहां पर विदेशी कपड़ा बेचा जाता है उन दुकानों के बाहर लोग धरना देते थे, और जहां पर दारू बेचा जाता था। तो विदेशी कपड़े का जो आयात है वो इतना घट गया, 102 करोड़ से 57, 57 करोड़ पर आ गया because of this non cooperation movement. और अल्कोहल की बिक्री कम होने के कारण सरकार को रेवेन्यू लॉस हुआ, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक एडवर्टाइजमेंट देना शुरू किया कि दारू पीना सेहत के लिए बहुत हेल्दी है, ताकि सरकार का रेवेन्यू बढ़ जाए। बिहार और उड़ीसा की जो सरकारें हैं उन्होंने तो इस एडवर्टाइजमेंट कैंपेन, कैंपेन में बहुत सारे लोगों के फोटोग्राफ्स भी डाले, जैसे Alexander, Julius Caesar, Napoleon, Shakespeare, Bismarck, ये महान लोग हैं इतिहास के जो दारू पिया करते थे, ऐसा इन सरकारों ने एडवर्टाइजमेंट कैंपेन चलाया। मार्च 1921 में कांग्रेस का अधिवेशन होता है विजयवाड़ा में, जो आंध्र प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर कांग्रेस तय करती है कि आने वाले 3 महीनों तक फोकस होना चाहिए चंदा इकट्ठा करने के लिए, ताकि आंदोलन चलाया जा सके, नए मेंबर्स एनरोल करने में और चरखा लोगों में बांटने के लिए। तो ये 3 फोकस होना चाहिए। जिस दिन बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हुई थी उसी दिन गांधी जी ने एक तिलक स्वराज फंड की स्थापना करी थी और लोगों से कहा था कि आप इसमें 1 रुपया, 2 रुपया जो भी आप डोनेट कर सकते हैं करिए। तो ये तिलक स्वराज फंड तो इतना ओवर सब्सक्राइब हो गया कि 1 करोड़ का इसका टारगेट था, वो कुछ ही महीनों में इन्होंने हासिल कर लिया। तो 1 करोड़ रुपए 1920 में बता रहा हूं मैं, तब इकट्ठे कर लिए गए थे तिलक स्वराज फंड के नाम पर। और उसके बाद चरखा बहुत पॉपुलराइज हो गया, जैसा कि मैं आपको बता ही चुका हूं। खादी जो है वो राष्ट्रीय वस्त्र बन गया। जो भी लोग बाहर आते थे प्रदर्शन करने के लिए सभी खादी पहनकर आते थे। और कांग्रेस के जो वॉलंटियर्स हैं अब उनको संगठित किया गया एज वॉलंटियर कोर। तो परमानेंटली जो लोग इस आंदोलन को लीड करते थे, ऑर्गेनाइज करते थे, उनकी वॉलंटियर कोर बनाई गई, यानी कि एक कमेटी बनाई गई लोकल स्तर पर। और ये एक पैरेलल पुलिस के रूप में काम करने लग गई, क्योंकि इसमें नौजवान लड़के होते थे तो वो अपने आप को एक पैरेलल पुलिस के रूप में ही करते थे। आंदोलन को लीड करना, उसको सही से दिशा देना, ये इन वॉलंटियर कोर का जिम्मा बन गया। असहयोग आंदोलन में पहली बार मिडिल क्लास जो है वो आंदोलन को लीड कर रहा था, तो ऐसा पहली बार हो रहा था। स्वदेशी आंदोलन के समय भी ऐसा नहीं था। तो ये राष्ट्रीय आंदोलन जो है एक प्रॉपर मास स्ट्रगल बन जाता है, जन आंदोलन बन जाता है, क्योंकि इसमें समाज के हर वर्ग ने हिस्सा लिया, चाहे वो किसान हो, चाहे वो अमीर वकील हो, चाहे वो मिडिल क्लास हो, स्टूडेंट्स, टीचर्स, सभी इसमें शामिल होते हैं। और जो इकोनॉमिक बॉयकॉट किया गया था विदेशी सामान का, उससे भारतीय बिजनेसेस को बहुत फायदा हुआ, तो इसीलिए कई भारतीय कंपनियों ने भी इस आंदोलन को अपना सपोर्ट दिया। लेकिन कुछ बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे जिन्होंने कहा कि ये हड़तालें, ये आंदोलन जो हैं, ये धीरे-धीरे हमारे फैक्ट्रीज में प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी, लेबर्स की डिमांड्स बढ़ती जाएगी तनख्वाह बढ़ाने के लिए और फैक्ट्रीज का काम ठप हो जाएगा। तो कुछ बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट ने इस आंदोलन को सपोर्ट नहीं किया था। इस आंदोलन को किसानों का बहुत बड़ा सहयोग मिला था और ये गांधी जी और उनके नेतृत्व के लिए एक बहुत अच्छी बात थी। बेसिकली गांधी जी के आह्वान पर बहुत किसानों ने यहाँ पर अपना सपोर्ट दिया, सड़कों पर उतरे सरकार के खिलाफ इस आंदोलन में।
लेकिन क्या होता है कि धीरे धीरे जब इतने सारे लोग आंदोलन में शामिल होते हैं तो थोड़ा सा भटकाव भी आया। कुछ क्षेत्रों में ये देखा गया कि आंदोलन का जो मूल मुद्दा था उससे हटकर यह आंदोलन एक क्लास वॉर के रूप में सामने आया। क्लास वॉर क्या होता है कि गरीब और अमीर के बीच में लड़ाई। अब ये सब बातें कम्युनिज्म में काफी इंपॉर्टेंट है। कम्युनिज्म कहता है कि एक क्लास वॉर होगा, उसी से सोसाइटी में कम्युनिस्ट सोसाइटी स्थापित होगी। तो गांधी जी इस तरह की बातों में विश्वास नहीं रखते थे, लेकिन जो आंदोलन है वो कई जगह, जैसे बिहार में अपर और लोअर कास्ट के बीच में एक आंदोलन बन गया। तो जैसे कि जो जनेऊ है वो अपर कास्ट ही पहन सकते थे, तो इसके खिलाफ एक आंदोलन हो गया। और Non Cooperation के साथ साथ इस तरह के मुद्दे जुड़ने शुरू हो गए। कई किसान जमींदारों के खिलाफ हो गए, मनी लेंडर्स के खिलाफ हो गए। मैंने आपको मपिल्ला रेबेलियन के बारे में बताया था, वहां पर भी जमींदारों के खिलाफ रिवोल्ट हो जाता है। तो ये सारे जो आंदोलन हैं ये इस Non Cooperation के साथ जुड़ जाते हैं, पैरेलली इसके अंदर आंदोलन हो जाते हैं। एक इंपॉर्टेंट सोशल डेवलपमेंट भी होता है, महिलाएं बहुत बड़े स्तर पर आंदोलन में हिस्सा लेती हैं और इसके लिए वो घर के पर्दे से बाहर निकलती हैं। तो कई सामाजिक तबकों की महिलाओं ने पर्दा सिस्टम को हटाकर आंदोलन में हिस्सा लिया और कईयों ने अपने गहने तक दान कर दिए तिलक फंड के लिए। खिलाफत और नॉन कोऑपरेशन मुद्दों को जोड़ने के कारण हिंदू मुस्लिम एकता भी बड़े स्तर पर इस आंदोलन में देखी गई थी। इनफैक्ट कई जगहों पर जो ज़्यादातर प्रोटेस्टर्स थे जो अरेस्ट हो रहे थे वो मुस्लिम्स थे। टू थर्ड प्रोटेस्टर्स कई जगह अरेस्ट होने वाले मुस्लिम्स थे। और गांधी जी खुद कई बार मस्जिदों में जाकर मुस्लिम्स को एड्रेस करते थे और कहते थे कि आप आंदोलन में हिस्सा लो। तो इससे मतलब देश में ऐसा लग रहा था कि हिंदू मुस्लिम एकता आ चुकी है और अब कुछ दिक्कतें नहीं आएगी। जुलाई 1921 में जौहर बंधुओं ने ये आह्वान किया, मुस्लिम जवानों को ये कहा कि आप जो आर्मी में जॉब करते हो वो छोड़कर आ जाओ। जो भी मुस्लिम व्यक्ति आर्मी में नौकरी करता है, ब्रिटिश इंडियन आर्मी में, वो नौकरी छोड़ दे। उनकी इस अपील के कारण ब्रिटिश सरकार ने उनको अरेस्ट कर लिया अगले ही महीने और गांधी जी ने इस अपील का पूरा सपोर्ट किया। अक्टूबर में गांधी जी ने ये कहा कि जो भी अली बंधुओं ने कहा है वो बिल्कुल सही है, आर्मी छोड़कर आ जाए मुस्लिम जो हैं, और लोकल कांग्रेस कमिटीज ने भी इसी प्रकार के रेजोल्यूशन पास किए। 1921 खत्म होते होते गांधी जी ने और कांग्रेस ने ये आह्वान कर दिया था कि अगले साल सिविल डिसोबीडियंस शुरू कर देंगे और उसमें टैक्स नहीं देंगे और जो प्रोटेस्ट के तरीके हैं उनको एक लेवल ऊपर ले जाया जाएगा। ऑलरेडी देश के कुछ हिस्सों में टैक्स नहीं देने के लिए एक आंदोलन चल रहा था, जैसे कि मिदनापुर बंगाल में या गुंटूर आंध्र प्रदेश में। कई सारे टी प्लांटेशन जो असम में स्थित थे वहां पर स्ट्राइक्स चल रही थी, बड़ी बड़ी स्ट्राइक्स थी। तो असम बंगाल रेलवेज की जो स्टीमर सर्विसेज हैं, जो बोट्स चलती हैं नदियों पर, उनके स्टाफ ने भी स्ट्राइक कर दी। रेलवे के स्टाफ स्ट्राइक पर थे। जो टी प्लांटेशंस में मजदूर काम करते थे उन्होंने हड़ताल कर दी, काम पे जाने से मना कर दिया। और इन हड़तालों में जे एम सेन गुप्ता एक इंपॉर्टेंट लीडर थे। तो 1921 में आंदोलन अपने चरम पर था। ऐसे में ब्रिटिश सरकार का इसके प्रति क्या रिस्पॉन्स था, क्या रवैया था, उसको अब हम जानेंगे। सबसे पहले ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को बुलाया बातचीत के लिए।
गांधी जी और वाइसरॉय के बीच में मीटिंग होती है और वाइसरॉय गांधी जी को कहते हैं कि आप सबसे पहले तो जौहर बंधुओं को ये बोलो कि ये हिंसा की बातें ना करें, अपनी सारी स्पीचेस में से हिंसा के लिए उकसाना बंद करें लोगों को। गांधी जी को समझ में आ गया कि सरकार डिवाइड एंड रूल करना चाह रही है, अगर हम जौहर बंधुओं के लिए स्पेसिफिकली कुछ कहेंगे तो वो मतलब गवर्नमेंट का जो एजेंडा है वो सही हो जाएगा। तो गांधी जी ने मना कर दिया कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है और सरकार की ये डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी में हम नहीं जाने वाले हैं। तो ऐसे में गांधी जी और वाइसरॉय के बीच की वार्ता विफल हो जाती है। उसके बाद फिर से आंदोलन तेज हो जाता है। दिसंबर आते आते जब कांग्रेस ये इशारे देने लग गई थी, हिंट देने लग गई थी कि सिविल डिसोबीडियंस की तरफ बढ़ा जाएगा, तब सरकार ने क्रैकडाउन करना शुरू किया ब्रूटली। तो एक साल तक तो सरकार का क्रैकडाउन इतना ज्यादा नहीं था, ठीक है, थोड़े बहुत अरेस्ट वगैरह हो रहे थे, लेकिन अब दिसंबर 1921 से वॉलंटियर कोर को इलीगल कर दिया गया। तो जो भी नौजवान इस वॉलंटियर कोर में शामिल थे उनको जेल में डाला जाएगा। किसी भी प्रकार की पब्लिक मीटिंग, लोगों की मीटिंग्स को बैन कर दिया गया। प्रेस पर बैन लगा दिया कि इस आंदोलन के बारे में आप कुछ भी नहीं छापोगे, तो प्रेस को साइलेंस किया गया। इस क्रैकडाउन के बाद गांधी जी ने आह्वान कर दिया फाइनली कि सिविल डिसओबीडियंस को हम लॉन्च करेंगे। 1 फरवरी 1921 की तारीख इसके लिए डिसाइड कर दी गई थी। गांधी जी ने कहा कि हम बारडोली जो गुजरात में स्थित है वहां से सिविल डिसोबीडियंस को स्टार्ट करेंगे, अगर जिन लोगों को जेल में डाला गया है उन्हें नहीं छोड़ा गया, पॉलिटिकल प्रिजनर्स को, और प्रेस पर जो रिस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं उन्हें सरकार नहीं हटाती। तो ये दो चेतावनी के साथ गांधी जी ने 1 फरवरी की तारीख को डिसाइड कर लिया। लेकिन गांधी जी के इस आह्वान के कुछ ही दिन बाद एक ऐसी घटना होती है जिसने इस आंदोलन को पूरी तरह से बंद करवा दिया। 4 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में चौरी चौरा नाम की एक जगह पर प्रोटेस्ट हो रहा था। प्रोटेस्ट Non cooperation movement के तहत ही हो रहा था। कई लोग इकट्ठा हुए थे, बेसिकली पुलिस के खिलाफ ही आंदोलन हो रहा था। कुछ दिन पहले पुलिस ने लाठी चार्ज में लोगों को घायल कर दिया था, तो उसी के खिलाफ लोग इकट्ठा हुए थे बाजार में और प्रोटेस्ट कर रहे थे। पुलिस के खिलाफ, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ नारे लगाए जा रहे थे। ऐसे में जो लोकल दरोगा है उसने लाठी चार्ज का ऑर्डर दिया और फायरिंग का ऑर्डर दिया। अब भीड़ पर जब फायरिंग करी गई तो कहा जाता है, कुछ जो एविडेंस हैं वो ये कहते हैं कि भीड़ में फायरिंग नहीं करी गई थी, हवा में करी गई थी, लेकिन लोगों को लगा कि उन पर फायरिंग हुई है, तो जो भीड़ थी उसने, प्रोटेस्टर्स थे, उसने पुलिस वालों पर पत्थरबाजी करनी शुरू कर दी। पुलिस वाले भागकर पुलिस थाने की तरफ जाते हैं, पुलिस चौकी की तरफ जाते हैं और चौकी में बचने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस भीड़ ने इस चौकी को आग लगा दी और इसमें 22 पुलिस वाले जलकर मर गए। 22 पुलिस वाले और 3 सिविलियन भी थे जिनकी इस घटना में मृत्यु हो जाती है। अब ये जो घटना थी इसमें क्या हुआ, हिंसा हुई। प्रोटेस्टर्स जो Non cooperation movement में थे, जिनको गांधी जी ने कहा था कि आपको हिंसा नहीं करनी है, उन्होंने अपने ही देशवासी को आग में जला दिया था। ये जो 22 पुलिस वाले थे ये ब्रिटिश नहीं थे, सारे लोकल मतलब इंडिया के लोग थे ये। तो इसके कारण गांधी जी बहुत दुखी हो जाते हैं और वो कहते हैं कि भारत के लोग अभी आज़ादी के लिए ही तैयार नहीं है, स्वराज के लिए तैयार नहीं है। तो 12 फरवरी को गांधी जी अपने स्तर पर पूरे Non cooperation movement को सस्पेंड कर देते हैं just because of Chauri Chaura incident. उन्होंने कहा कि जब तक अहिंसा नहीं सीख लेते लोग तब तक आज़ादी का कोई मतलब नहीं है। इस निर्णय से, गांधी जी के निर्णय से कई लोग पूरी तरह से नाराज थे। कांग्रेस के कई लीडर्स, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने विरोध भी किया था। इन्होंने गांधी जी को कहा कि आंदोलन बिल्कुल पीक पर है, कुछ महीने अगर हम और सस्टेन कर लें तो शायद हमें स्वराज मिल जाएगा। तो ऐसे में आप अपने स्तर पर एक घटना के कारण इस आंदोलन को सस्पेंड क्यों कर रहे हो, है ना। एक या दो जगह अगर वायलेंस होता है तो वो पूरे देश के आंदोलन को सस्पेंड करने का कारण नहीं बनना चाहिए। लेकिन गांधी जी नहीं माने और उन्होंने पूरे देश में घोषणा कर दी कि आंदोलन मैं बंद कर रहा हूँ। जैसे ही ये घोषणा होती है गांधी जी को तुरंत अरेस्ट कर लिया जाता है और छः साल की जेल हुई थी, लेकिन दो साल बाद उनको जेल से छोड़ दिया गया। तो गांधी जी 1924 तक जेल में रहते हैं और ज़्यादातर लीडर्स को जेल में डाल दिया गया था। तो इस प्रकार से एक बहुत ही शानदार आंदोलन जिसको लोगों ने पूरा सपोर्ट दिया था, बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रहा था और जिसका क्लाइमैक्स आने वाला था, जिसका अंत आने वाला था, लोगों को लग रहा था कि बस कुछ ही महीने और और हमें स्वराज मिल जाएगा, उसका अंत, उसका पटापेक्ष एक एंटी क्लाइमैक्स के तरीके से हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस आंदोलन से कुछ भी हासिल नहीं हुआ, कुछ उसके पॉजिटिव्स थे, कुछ इसका सिग्निफिकेंस था जिसको हम जानते हैं। तो पहली बात, क्या यह आंदोलन सफल रहा? जी नहीं। The non cooperation movement was a failure. Swaraj हासिल करना इनका टारगेट था, लेकिन स्वराज हासिल नहीं कर पाया। गांधी जी ने तो एक साल का कहा था कि एक साल में स्वराज मिलेगा, तो डेढ़ साल में भी नहीं मिला और पता नहीं अगर चौरी चौरा नहीं होता तो भी मिलता या नहीं, हम कुछ कह नहीं सकते, बट हाँ शायद मिल जाता, दो साल तीन साल अगर आंदोलन चलता तो मिल भी सकता था, बट हाँ एक साल में तो टारगेट अचीव नहीं हुआ। लेकिन ये एक सच्चा जन आंदोलन था जहां पर लाखों भारतीय लोगों ने हिस्सा लिया और सरकार के खिलाफ अहिंसात्मक तरीकों से प्रोटेस्ट किया। Well 99% of the time protest बिल्कुल अहिंसा के साथ पीसफुल तरीके से किए गए थे। ब्रिटिश सरकार इतने बड़े आंदोलन के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी। उन्हें लगा कि स्वदेशी आंदोलन की तरह बंगाल के या फिर गुजरात के कुछ प्रोविंसेस में थोड़ा बहुत आंदोलन हो जाएगा, लेकिन जब यह आंदोलन देशव्यापी हो गया तो ब्रिटिश सरकार पूरी तरह से चौंक गई थी। उन्हें समझ में ही नहीं आया कि किस तरह से केवल एक पॉलिटिकल लीडर गांधी के कहने पर देश के इतने लाखों करोड़ों लोग सड़कों पर आ सकते हैं। आंदोलन ने हिंदू मुस्लिम एकता की भी मिसाल पेश करी। हालांकि मुस्लिम्स का आंदोलन खिलाफत के लिए था, लेकिन खिलाफत कमेटी ने भी अपने एजेंडा में नॉन कोऑपरेशन मुद्दे के गोल को शामिल कर लिया था। यानी कि उसका भी टारगेट ये हो गया था कि खिलाफत के टारगेट तो है ही, खलीफा को रीइंस्टेट करो, लेकिन स्वराज भी चाहिए। दूसरी ओर नॉन कोऑपरेशन कमेटी जो है उसका भी ये टारगेट था कि स्वराज चाहिए, जलियांवाला बाग वाला जस्टिस चाहिए और khilafat movement के जो गोल हैं वो भी अचीव होने चाहिए। तो इस प्रकार से हिंदू और मुस्लिम दोनों ने कम्युनल हार्मनी का एक एग्जाम्पल पेश किया, जिससे लोगों में काफ़ी पॉजिटिव एक उम्मीद जगती है कि हाँ भविष्य में हिंदू मुस्लिम्स के बीच में सरकार दरार नहीं डाल पाएगी। इस आंदोलन ने इंडियन नेशनल कांग्रेस को पहली बार जनता के बीच में ट्रूली पॉपुलर बना दिया। तो पहले कांग्रेस आम लोगों में, किसानों में, मिडिल क्लास में इतनी पॉपुलर नहीं थी। इस आंदोलन ने सब कुछ बदल कर रख दिया और ये सभी लोग अपने पॉलिटिकल अधिकारों को लेकर सजग हो गए और भविष्य के आंदोलनों में शामिल होने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो अब वो एक्सपीरियंस्ड हैं कि कैसे एक आंदोलन में हिस्सा लिया जाता है, तो अब उन्हें सरकार का कोई डर नहीं है। अभी तक क्या लोग थोड़ा डरते थे कि ब्रिटिश हुकूमत क्या कर देगी, लेकिन अब उन्होंने देख लिया कि क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा जेल में डाल दिए जाएंगे।
है ना। अगर हिंसा का सहारा नहीं ले रहे तो फिर कोई फांसी तो नहीं चढ़ाएगा, जेल में डाल देंगे, रह लेंगे कुछ महीने साल भर जेल में, उसके बाद छूट जाएंगे। तो ये जो डर था सरकार का, ये हमेशा के लिए लोगों के दिल से निकल जाता है, क्योंकि गांधी जी, कई नेता इस आंदोलन के बाद जेल गए थे, आंदोलन के दौरान भी बहुत सारे नेता जेल में थे और उनके साथ हजारों लोगों को जेल में डाला गया था, तो इसीलिए वो जेल का डर पूरी तरह से निकल गया। आंदोलन ने यह भी बता दिया कि भारत की इकोनॉमी पर भी लोग असर डाल सकते हैं अगर वो ठान लें कि हमें केवल स्वदेशी का इस्तेमाल करना है, तो कई सारी वस्तुओं का इंपोर्ट बहुत गिर जाता है। फाइनली गांधी जी की जो लीडरशिप है अब वो पूरी तरह से एस्टैब्लिश हो चुकी थी। कांग्रेस में भी अब कोई ऐसा नेता नहीं बचा था जो गांधी जी को चैलेंज कर सके। जिन नेताओं ने इस आंदोलन के खिलाफ कांग्रेस को छोड़ दिया था उनका कोई राजनीतिक वजूद नहीं बचा। उनमें से कई बाद में कांग्रेस फिर से ज्वाइन कर लेते हैं और कईयों की राजनीतिक यात्रा वहीं समाप्त हो जाती है। अब इस लेक्चर का पीडीएफ आप इन दोनों ही टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आपको टीचर्स से लाइव पढ़ना है तो आप Unacademy प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करो। यहाँ पर बहुत सारी फ्री क्लासेस भी करवाई जाती हैं। जितने भी एजुकेटर्स हैं आपको डेली स्पेशल क्लासेस लेते हुए दिखेंगे। इन क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए आपको कोई पैसा नहीं देना है, they are completely free. All you have to do is use an unlock code. कहीं पर भी आपसे कोड मांगा जाए आप बस महिपाल कोड यूज कर लो, सारा फ्री कंटेंट अनलॉक हो जाएगा। लेकिन अगर आप एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से अपनी तैयारी करना चाहते हो तो आप एक सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लो, या तो प्लस या आइकॉनिक, दोनों के अपने बेनिफिट्स हैं। आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी एक मेंटोर के द्वारा और आपको जीएस मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी। अब जो भी कोर्स आप लो उस पर आपको फ्लैट टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज करते हो। लेकिन अभी जो ऑफर चल रहा है कॉम्बो ऑफर, उसमें आपको काफी बेनिफिट मिल जाएगा। आप ना केवल जीएस बल्कि ऑप्शनल की तैयारी भी कर सकते हैं। लेकिन अभी जो ऑफर चल रहा है जीएस और ऑप्शनल के कंबाइंड कोर्स पर, वो आपको बहुत बेहतर बेनिफिट्स देगा। इस कोर्स की कीमत अभी forty nine thousand six hundred eighty rupees है, इस पर फोर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट इस वक्त अवेलेबल है। तो इसको आप अवेल करो, ये सबसे बेस्ट है। जीएस ऑप्शनल सभी की तैयारी हो जाएगी और सबसे बड़ी बात यह कि आपको टेस्ट सीरीज इसमें फ्री मिलेगी, तो आपको उसके लिए कोई एक्स्ट्रा पैसे खर्च नहीं करने हैं। प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी अब शामिल कर दी गई है। और मेंस दो हज़ार बाईस और तेईस तक के लिए एक्सटेंडेड वैलिडिटी है। अगर आप वन ईयर या टू ईयर प्लान को अवेल करते हैं, बीस किताबों का, जीएस की किताबों का सेट आपको फ्री मिलेगा और ईएमआई ऑप्शन पर भी इन कोर्सेज को अवेल किया जा सकता है। और ईएमआई पर जाने का जो तरीका है वो बहुत सिंपल है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे एक ऐसा लिंक मिलेगा बिट डॉट एल वाई वाला, उस पर क्लिक करो, अपनी बेसिक डिटेल्स वहां पर भर दो, हमारी टीम आपको गाइड कर देगी। अगर आप दो साल का कोर्स लेते हैं और आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो आपको एक साल और एक्सटेंडेड वैलिडिटी भी दे दी जाएगी। सब्सक्रिप्शन लेते ही आप बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं। इक्कीस जुलाई से नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं। इन बैचेस में आप, अ, मेरे द्वारा और अन्य Unacademy के एजुकेटर्स के द्वारा लाइव पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट मंथ मेरा कोर्स आ रहा है मिडीवल history का, आप उसको भी देख सकते हैं। नाइनटीन्थ अगस्त से वो स्टार्ट होने वाला है। रविवार को ग्यारह बजे कॉम्बैट होता है, इसमें हिस्सा लेकर आप स्कॉलरशिप जीत सकते हैं और अपने प्रीलिम्स का स्कोर इंक्रीज कर सकते हैं। कॉम्बैट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलेगा। अगर कहीं पर भी कोड मांगा जाता है तो आप इस कोड को यूज करके फ्री कंटेंट को अनलॉक कर सकते हैं। चार तीन फ्री टेस्ट सीरीज भी हमारी चल रही हैं, Pathfinder, राइज और world affairs. Pathfinder test series आपकी जीएस की पूरी तैयारी करवा देगी। Thank you very much for watching this. Have a great day.